नमस्कार, आप देख रहे हैं Rashtra Samachar. लाल किला हिंसा के मुख्य आरोपी Deep Sidhu को मंगलवार को Tis Hazari court में पेश किया गया, जहां पुलिस की ओर से 10 दिन की रिमांड मांगी गई। हालांकि कोर्ट ने Deep Sidhu को 7 दिन की पुलिस रिमांड पर भेज दिया है। पेशी को लेकर Tis Hazari court में सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम रहे। पेशी के दौरान कोर्ट ने पुलिस को कुछ समय के लिए कड़ी पूछताछ करने की अनुमति भी दी, ताकि पुलिस ये बता सके कि उन्हें उसे पुलिस हिरासत की जरूरत है। इस दौरान Deep Sidhu से पूछा गया कि लाल किले तक पहुंचने के लिए लोगों को कैसे बुलाया गया था, रोज योजना कैसे बनाई गई, उसके mobile number के बारे में भी पूछताछ हुई। बता दें कि करीब 15 दिन के फरारी काटने के बाद Deep Sidhu को मंगलवार तड़के पंजाब के Jikarpur से गिरफ्तार किया गया था। Delhi police के सूत्रों के मुताबिक दीप की पत्नी और परिवार Purnia में है। Deep Sidhu भी वहीं जाने में फिराक में था। क्राइम ब्रांच की पूछताछ में Deep Sidhu ने कई बड़े खुलासे किए हैं। पूछताछ के दौरान Deep Sidhu ने दावा किया कि वह भावुक होकर किसानों के साथ जुड़ गया था। हालांकि पूछताछ में Deep Sidhu ने साफ किया कि उसका जुड़ाव किसी कट्टरपंथी संगठन से नहीं है, लेकिन वो तोड़फोड़ वाली विचारधारा में विश्वास करता है। Deep Sidhu ने कहा कि उसे शक था कि सरकार की बातचीत में और Delhi police के साथ ट्रैक्टर रैली के दौरान किसान नेता नरम हो गए हो रहे थे। लॉकडाउन के दौरान और बाद में Deep Sidhu को कोई काम नहीं मिला था और अगस्त में जब Kisan andolan पंजाब में शुरू हुआ तो वह इसके प्रति आकर्षित हो गया था।